दोस्तों, आज अपन बात करेंगे कि खास सुरक्षा वाले राशन कार्डों में अब नए सदस्य कैसे जुड़ेंगे, कोई भी नया सदस्य उसका नाम कैसे जुड़ेगा। जी हाँ दोस्तों, आज की वीडियो में अपन डिटेल में चर्चा करेंगे कि जो नए Ration Card हैं या जो अब खास सुरक्षा में Ration Card जुड़ रहे हैं, जिनको खास सुरक्षा में शामिल किया गया है, उनमें नए सदस्य कैसे ऐड होंगे, उनमें क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स चाहिएंगे, कौन सा फॉर्म भरा जाएगा, कब से ये ऐड होना शुरू करेंगे होंगे और कैसे ये ऐड होंगे, तो पूरा प्रोसेस आज अपन वीडियो में जानेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं फिर वीडियो। और वीडियो शुरू करने से पहले चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा, बेल नोटिफिकेशन को ऑन करना ना भूलें ताकि हमारी लेटेस्ट वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे। सबसे पहले बात करते हैं कि जो खास जो पहले Ration Card में जो है सदस्य जुड़ते थे उसके प्रोसेस की प्रोसेस की अगर मैं बात करूं, जो ओल्ड प्रोसेस था उसमें क्या था कि हम Ration Card का फॉर्म भरते थे, add member वाला फॉर्म भरा जाता था और उसमें उसको डॉक्यूमेंट्स लगा के ई मित्र पर सबमिट कर दिया जाता था और नए सदस्य जुड़ जाता था। ठीक है, उसके बाद अगर उसकी राशन प्रोसेस की बात करें कि जो खास सुरक्षा में जुड़े हुए थे राशन का Ration Card, उनमें सीडिंग होती थी और उनको राशन मिलना चालू हो जाता था। लेकिन पिछले बहुत समय से ई मित्र पर ये सर्विस बंद कर रखी है कि Ration Card में जो है नए सदस्य ऐड नहीं हो रहे हैं। खासकर जो खास सुरक्षा वाले Ration Card है उनमें अभी कोई नया सदस्य ऐड नहीं हो रहा है, नया मेंबर कोई भी उसमें ऐड नहीं किया जा रहा है। अब बात कर लेते हैं कि नया मेंबर आगे आने वाले समय में या अब अगर जो खास सुरक्षा वाले नए Ration Card जिन्हें खास सुरक्षा में शामिल किया गया है, जिनको सर्टिफिकेट मिल चुका है, अप्रूव हो चुके हैं, उनमें नए सदस्य कैसे जुड़ेंगे। तो सबसे पहले मैं बात कर लूँ कि दोस्तों जो ओल्ड प्रोसेस है अब वो शुरू नहीं होगा लगभग। जैसा कि जो सूत्रों से खबर मिल रही है, वो जो ओल्ड प्रोसेस है कि जैसे पहले फॉर्म भरवाया जाता था, Ration Card में नाम जुड़ जाएगा, वो प्रोसेस अब सरकार शुरू नहीं करेगी, यानी वो प्रोसेस अब सरकार द्वारा बंद कर दिया गया है। अब आपको जो है खास सुरक्षा वाले Ration Card में नए सदस्यों के नाम कैसे जोड़ेंगे उसकी बात कर लेते हैं। देखिए, पहले कुछ समय पहले जब खास सुरक्षा पोर्टल शुरू किया गया था तो उसमें एक नया ऑप्शन ऐड किया गया था कि जो खास सुरक्षा वाले जो Ration Card है उनमें अगर आपको नए सदस्य का नाम जुड़वाना है तो उसके लिए आपको एक अलग से उस व्यक्ति के नाम से खास सुरक्षा का फॉर्म भरना होगा और उसको जो है खास सुरक्षा का फॉर्म भरने के बाद उसका नाम जब अप्रूव हो जाएगा तो उसके नाम से खास सुरक्षा सर्टिफिकेट जारी हो जाएगा और फिर जो है उसका Ration Card में नाम जुड़ जाएगा। तो अगर मैं आने वाले प्रोसेस की बात करूं तो आपको जो अब खास सुरक्षा के जो Ration Card हैं या जिनमें नए मेंबर ऐड होने वो इसी प्रोसेस से ऐड होंगे कि आपको अलग से खास सुरक्षा का एक फॉर्म भरना पड़ेगा और उसके बाद जो है आपको खास सुरक्षा का जिस व्यक्ति का, जो भी व्यक्ति है आप जिसका नाम जो है Ration Card में जुड़वाना चाहते हैं, नए सदस्य का नाम जुड़वाना चाहते हैं, तो उसके नाम से आपको खास सुरक्षा का फॉर्म भरना होगा, उसके साथ डॉक्यूमेंट्स अटैच करके और उसको ई मित्र केंद्र पर जमा करवाना होगा। उसके बाद वो फॉर्म जो है अप्रूव हो जाएगा, उसको एक सर्टिफिकेट मिल जाएगा। उसके बाद जो है आपकी जन आधार कार्ड और आधार कार्ड से सीडिंग कर दी जाएगी और इस प्रकार से उसको भी गेहूँ मिलना शुरू हो हो जाएंगे। तो ये प्रोसेस आगे रहने वाला है। जैसे मैं सपोज करता हूँ कि मान लेते हैं कि आपके Ration Card में चार मेंबर जुड़े हुए हैं और वो Ration Card जो है पहले से खाद्य सुरक्षा में जुड़ा हुआ है, लेकिन आपको एक नया सदस्य और उसमें ऐड करवाना है और उसका भी आपको राशन चाहिए, तो उस व्यक्ति के नाम से आपको खाद्य सुरक्षा का फॉर्म भरना होगा। उस पर सरपंच, सेक्रेटरी, ग्राम विकास अधिकारी के आपको साइन करा के ई मित्र केंद्र पर जमा करवा देना होगा। उसके साथ तमाम डॉक्यूमेंट्स लगा के ration card, Aadhaar card, Jan Aadhaar card, ये डॉक्यूमेंट्स लगा के आपको ई मित्र केंद्र पर जमा करवा देना होगा। उसके बाद वो जब अप्रूव हो जाएगा, जब उसकी पात्रता की जांच हो जाएगी और उसको अप्रूव हो जाएगा, उसके बाद जो है जन आधार कार्ड और आधार कार्ड से आपकी सीडिंग कर दी जाएगी, तो वो ऑटोमेटिकली आपका Ration Card में नाम ऐड हो जाएगा और उसके बाद उस व्यक्ति का राशन मिलना शुरू हो जाएगा। दोस्तों अभी जो हाल फिलहाल में आपको खाद्य सुरक्षा के सर्टिफिकेट दिए जा रहे हैं, तो उनकी भी मैं बात कर लूँ, लोगों के बहुत से लोगों के मन में ये डाउट है कि सर्टिफिकेट तो दे दिए गए हैं लेकिन इनसे राशन नहीं मिल रहे हैं। तो मैं आपको बता दूँ, उसमें आने वाले समय में जल्दी ही जैसे ही इस खाद्य सुरक्षा का निपटारा हो जाएगा, फॉर्म के सभी फॉर्म का निपटारा हो जाएगा, उसमें जो है आपका जो है सीडिंग का प्रोसेस शुरू होने वाला है। सीडिंग का प्रोसेस जैसे ही आपका शुरू हो जाएगा तो उसकी आपकी जन आधार कार्ड और आधार कार्ड, जन आधार कार्ड और जो ये प्रपत्र है इसकी सीडिंग आपस में की जाएगी, Ration Card से इसकी सीडिंग की जाएगी, जब आपको जो है राशन मिलना शुरू होगा। अगर अब मैं बात कर लेता हूं कि अगर जैसे आप किसी नए सदस्य का नाम जुड़वाने जा रहे हैं तो सबसे पहले आपको खाद्य सुरक्षा का फॉर्म लेना होगा, उस व्यक्ति के नाम से आपको उसको भरना होगा, उसकी सारी डिटेल भरनी होगी, सरपंच, ग्राम विकास अधिकारी और पटवारी की रिपोर्ट करवा कर आपको ई मित्र केंद्र पर उसको जमा करवाना होगा। उसके साथ आपको डॉक्यूमेंट्स अटैच करने पड़ेंगे, उस व्यक्ति का स्वयं का आधार कार्ड, उसके साथ आपको अपने Ration Card की कॉपी लगानी होगी, ठीक है, और जो भी संबंधित डॉक्यूमेंट खाद्य सुरक्षा के पात्र के लिए डॉक्यूमेंट्स लगाए जाते हैं वो डॉक्यूमेंट्स लगाने होंगे। जिसके नाम से Ration Card मुखिया है उसकी एक आपको फ़ोटो आईडी लगानी होगी और जो है जन आधार कार्ड की आपकी कॉपी लगानी होगी। लेकिन उस व्यक्ति का जो नाम जिसे आप अपने Ration Card में जुड़वाना चाहते हैं, जिसकी गेहूं लेना चाहते हैं, उसका नाम जो है आपका जन आधार कार्ड में जुड़ा होना चाहिए। उसके जन आधार कार्ड में उसकी सारी डिटेल अपडेट होनी चाहिए, सभी चीज़ें सही होनी चाहिए, उसका आधार कार्ड भी अपडेट होना चाहिए और आधार कार्ड में भी उसकी सभी चीज़ें जो है सही होंगी, तभी जाके वो आपका खाद्य सुरक्षा में वो नाम जड़ेगा। फिर आपको उसको ई मित्र पे अप्लाई करना है, तो फिर उसकी जांच होगी, उसके बाद वो जो अप्रूव हो जाएगा उसको आपको एक पात्र सर्टिफिकेट मिलेगा। तो उसके बाद जैसे ही सीडिंग प्रोसेस शुरू किया जाएगा उसके बाद आपको जो है उसको Ration Card से उसकी जन आधार कार्ड की सीडिंग करवानी पड़ेगी। फिर उस व्यक्ति का जो नाम आपके जो है Ration Card में जुड़ जाएगा और उस व्यक्ति को भी गेहूं मिलना शुरू हो जाएगा। तो दोस्तों आज मैं अपन जो बात कर रहा था कि सदस्यों का नाम अब ऐसे ही जुड़ेगा, ओल्ड प्रोसेस से जो है आपका नए सदस्यों का नाम नहीं जुड़ेगा, गवर्नमेंट ओल्ड प्रोसेस नहीं शुरू करेगी। अब आपके ये जो नया प्रोसेस होगा, नए मेंबर का नाम जुड़वाने के लिए आपको अलग से खाद्य सुरक्षा का फॉर्म भरना पड़ेगा। तो दोस्तों आज की वीडियो में यही डिटेल थी कि जो अब नए सदस्यों का नाम जिनका पहले से जो खाद्य सुरक्षा में Ration Card बने हुए उनके भी जो नए सदस्य के नाम जुड़ेंगे वो अब अलग से उनके लिए खाद्य सुरक्षा का फॉर्म भरना पड़ेगा और जल्दी जैसे ही सीडिंग प्रोसेस शुरू होगा तो ये सारी चीज़ें क्लियर हो जाएंगी कि सीडिंग के थ्रू जो है नाम जुड़ जाएगा। तो जैसे ही सीडिंग प्रोसेस शुरू होगा उसकी पूरी डिटेल वीडियो आपको चैनल पर मिल जाएगी। उसके लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल नोटिफिकेशन को ऑन करना ना भूलें ताकि हमारी लेटेस्ट वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। मिलते हैं ऐसी किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब के तक के लिए thank you so much, thank you.